नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी करंट अफेयर की एक सीरीज़ है, जिसमें हम आपकी जो मंथली इंपॉर्टेंट मैगजीन्स आती हैं, जिसमें आपकी Pratiyogita darpan है, सक्सेस मिरर है, ज्ञान दर्पण है, जो मंथली मैगजीन्स आती हैं current affairs की, उनके समसामयिकी क्वेश्चंस को यहाँ पर केवल सेलेक्टेड क्वेश्चंस को कवर करते हैं, जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और एग्जाम में आने के चांसेस जिनके ज़्यादा होते हैं। क्योंकि अब आपके एग्ज़ाम की डेट्स यहाँ पर आ चुकी हैं, तो करंट अफेयर की जो हमारी सीरीज़ थी उसको दोबारा से कंटिन्यू यहाँ पर कर रहे हैं, ताकि आपको एग्ज़ाम में करंट अफेयर के क्वेश्चंस में भी प्रॉब्लम ना हो। जल्द कोशिश करेंगे उत्तराखंड की भी करंट अफेयर की क्लासेस यहाँ पर लाई जाएँ। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, वैश्विक मोबाइल इंटरनेट रफ्तार की नवीनतम रैंकिंग में भारत का रैंक कौन सा है? यानी इंटरनेट स्पीड के मामले में भारत की रैंकिंग कौन सी है पूरे दुनिया में? सही आंसर है ऑप्शन बी, छप्पनवीं रैंकिंग है भारत की। ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2023 में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में किया गया योग सत्र Guinness book of world record में शामिल कर लिया गया, ऐसा निम्नलिखित में से किस आधार पर किया गया? यानी यूएन का जो हेडक्वार्टर है अमेरिका में, वहां पर जो योग किया गया, जहां पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी योग किया था, उस योग सत्र को Guinness book of world record में शामिल कर लिया। अब ऐसा क्यों किया गया, इसको आपने देखना है। ये क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि पीएम ने भी वहां पर योग किया था। ठीक है, क्या-क्या विकल्प हैं देखिए। पीएम मोदी ने सहित अनेक देशों के शासन अध्यक्षों का इसमें भाग लेना, क्या ये कारण था? ये कारण नहीं था। इस योग सत्र में सर्वाधिक देशों के लोगों की सहभागिता थी, ये इसका कारण है। ये ऐसा योग सत्र था जिसमें सबसे ज़्यादा देशों के लोगों ने भाग लिया, इसीलिए इसको Guinness book of world record में शामिल किया गया। तो कारण क्या है कि इसमें सबसे ज़्यादा देशों के लोग थे, सबसे ज़्यादा लोग थे उसका रिकॉर्ड नहीं बना, सबसे ज़्यादा देशों के लोग थे उसका रिकॉर्ड बना। ठीक है, नेक्स्ट है, मिस्र का सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ नील हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? ये जो हम मैगजीन के MCQs को यहाँ पर कवर कर रहे हैं, ये आपकी लेटेस्ट जो Pratiyogita darpan है सितंबर 2023 के, उनके क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं, जिसमें आपके जुलाई, अगस्त, जून तक के करंट अफेयर आपके कवर हो जाएंगे। इसके बाद इसी सीरीज में एक सेकंड वीडियो आएगा जिसमें हम सक्सेस मिरर और ज्ञान दर्पण के समसामयिकी के क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो मिस्र का सर्वोच्च सम्मान है ऑर्डर ऑफ नील और ये दिया गया है भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को। इस चीज़ को ध्यान रखना। हाल ही में आप जानते हैं जून में पीएम मिस्र के दौरे पर गए थे और वहीं पर मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी ने इनको वहां के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया। ठीक है, अभी तक प्रधानमंत्री को तेरह देशों के सर्वोच्च सम्मान मिल चुके हैं। नेक्स्ट है हमारा, वित्त वर्ष 2022-23 में भारत के भुगतान संतुलन के चालू खाते का घाटा कितना रहा था? तो भुगतान संतुलन के चालू खाते का जो घाटा रहा वो तिरसठ अरब अमेरिकी डॉलर रहा। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नंबर्स भी कई बार डायरेक्ट पूछ लेता है। समान नागरिक संहिता यूनिफॉर्म सिविल कोड के संदर्भ में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार करें। तो चलिए देखते हैं और फिर देखेंगे इनमें से कौन-कौन से सही हैं। समान नागरिक संहिता का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 में है, ये आपका सही है। जो यूसीसी है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये आपके डीपीएसपी का पार्ट है, आर्टिकल 44 में इसके बारे में कहा गया है, तो ये आपका सही है। दूसरा, समान नागरिक संहिता को न्यायालयों द्वारा लागू किया जा सकता है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि हमने कहा समान नागरिक संहिता DPSP directive principle of state policy का पार्ट है, यानी राज्यों पर निर्भर करता है, राज्य प्रयास करेगा इसको लागू करने का। आप सुप्रीम कोर्ट से जाके इसे लागू नहीं करवा सकते या हाई कोर्ट से आप लागू नहीं करवा सकते, तो सेकंड वाला स्टेटमेंट आपका गलत है। तीसरा, राज्य से अपेक्षा की जाती है कि वह देश में समान नागरिक संहिता लागू करने का प्रयास करेगा, ये आपका सही है। ठीक है, अगला है, समान नागरिक संहिता लागू करने वाला गोवा देश का पहला राज्य है, ये भी आपका सही है। गोवा में आज़ादी से पहले से समान नागरिक संहिता लागू है, तो देश का पहला और एकमात्र राज्य कौन है जहां पर यूसीसी लागू है? गोवा। आज़ादी के बाद यूसीसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन सकता है उत्तराखंड। अभी हुआ नहीं है, लेकिन अगर कहीं लागू होगा सबसे पहले तो उत्तराखंड में लागू होगा और ये आज़ादी के बाद लागू करने वाला पहला राज्य होगा। ठीक है, तो सेकंड स्टेटमेंट को छोड़कर आपके तीनों स्टेटमेंट सही हैं। क्वेश्चन क्या है, इनमें से कितने कथन सही हैं, कौन सा सही है ये नहीं पूछा है। चार स्टेटमेंट आपको दिए हैं, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट कितने सही हैं ये आपने बताना है। आपका पहला सही था, तीसरा सही था, चौथा सही था, ये वाला गलत था। तो तीन स्टेटमेंट आपके सही हैं, केवल तीन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, समाचार की सुर्खियों में रहा कखोवका जलाशय निम्नलिखित में से किस देश में है? काफी ज्यादा चर्चा में रहा कखोवका जलाशय। जो ये बांध है आपका, ये यूक्रेन में स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। यूरोप में सबसे बड़े बांधों में से एक माना जाता है कखोवका जलाशय को या कखोवका बांध को। हाल ही में खबर फैली थी कि रशिया ने इस बांध के ऊपर अटैक किया है, जिसके बाद इसको काफ़ी नुकसान हुआ है और सात लाख लोग इससे प्रभावित हुए हैं। तो एक काफ़ी फेमस बांध है जो यूक्रेन में स्थित है।
नेक्स्ट है, शंघाई सहयोग संगठन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अब एससीओ के बारे में हम जानेंगे, यहाँ से आपके क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। ईरान इस संगठन का सबसे नया सदस्य है जिसे 2023 में एससीओ की पूर्ण सदस्य प्रदान करी गई। पहला वाला आपका सही है। जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है आपका, ये बना था 2001 में, ठीक है। 2001 में इसमें केवल 6 देश शामिल थे, जिसमें आपका रशिया, चाइना और साथ में किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान शामिल थे। 2017 में इसमें भारत और पाकिस्तान को पूर्ण सदस्य का यहाँ पर दर्जा दे दिया गया, सदस्य हो गए 8। अब 2023 में ईरान को इसमें शामिल कर दिया गया, अब सदस्य हो गए हैं 9। तो इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है, ठीक है। ईरान इस संगठन का सबसे नया सदस्य है। भारत की अध्यक्षता में एससीओ का 23वां शिखर सम्मेलन 4 जुलाई 2023 को संपन्न हुआ, ये भी आपका सही है, ठीक है। भारत की अध्यक्षता में इसका ये वाला सम्मेलन हुआ था। तीसरा है टुवर्ड ए सिक्योर एससीओ 23वें शिखर सम्मेलन का थीम था, ये भी आपका सही है। अभी जुलाई में ही आयोजित हुआ है तो इंपॉर्टेंट रहेगा। भारत शंघाई करना इसको, भारत शंघाई सहयोग संगठन का संस्थापक सदस्य है। तो अभी मैंने आपको पूरा घटनाक्रम बताया, 2001 में जब बना था तब भारत इसमें शामिल नहीं था। भारत कब आया है? 2005 में भारत को सहभागी देश के रूप में शामिल किया गया और 2017 में पूर्ण देश का दर्जा दिया गया, जो पूर्ण सदस्य का दर्जा इसमें दिया गया। तो भारत 17 में आया है पूर्ण सदस्य के रूप में, संस्थापक सदस्य भारत नहीं था। तो इन चार स्टेटमेंट में आपका ये वाला स्टेटमेंट गलत है, तो आपके कितने स्टेटमेंट सही हैं? 3 स्टेटमेंट आपके यहाँ पर सही हैं। नेक्स्ट है, किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल में विघटन हो जाने पर पार्टी के ध्वज और पार्टी चिन्ह पर दावा जताने वाले समूह के दावों पर निर्णय निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? यानी अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी है और उसका विभाजन हो जाता है, दो दल बन जाते हैं और दोनों पार्टी के ऊपर अपना अपना दावा ठोक लेते हैं, तो निर्णय कौन करेगा कि पार्टी किसकी होगी? ये निर्णय निर्वाचन आयोग करता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मणिपुर राज्य के लिए विशेष प्रावधान किया गया है? अब देखिए, मणिपुर में लगातार हिंसा जारी है और करंट अफेयर से आपके ये क्वेश्चन बन सकता है कि मणिपुर को नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं इनको विशेष प्रावधान दिया गया है कुछ आर्टिकल्स के तहत, जो 371 आर्टिकल है। 371 आर्टिकल्स के भी सब आर्टिकल्स हैं, जैसे 371 ए है, तीन बी है, तीन सौ इकहत्तर सी है, इस प्रकार। तो कौन सा आर्टिकल है जो मणिपुर से संबंधित है? सही आंसर है आपका तीन सौ इकहत्तर सी। जो तीन सौ इकहत्तर सी है मणिपुर के लिए विशेष प्रावधान करता है। तीन सौ इकहत्तर की बात करें तो ये आपके गुजरात और महाराष्ट्र से संबंधित है, ठीक है। तीन सौ इकहत्तर ए की बात करें तो ये नागालैंड से संबंधित है। तीन सौ इकहत्तर बी की बात करें तो ये आपके असम से संबंधित है। सी आपके मणिपुर से है, डी आपके आंध्र प्रदेश तेलंगाना से है। इसी प्रकार सिक्किम से जुड़ा है आपका तीन सौ इकहत्तर एफ, मिजोरम से तीन सौ इकहत्तर जी जुड़ा है, अरुणाचल से आपका तीन सौ इकहत्तर एच जुड़ा है। इनको आपने याद करना है। नेक्स्ट है, बैस्टिल डे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो चलिए इनको देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 जुलाई 2023 को फ्रांस में संपन्न बैस्टिल डे परेड में मुख्य अतिथि थे। तो ये वाला आपका सही है। फ्रांस का नेशनल डे मनाया जाता है बैस्टिल डे के रूप में और ये 14 जुलाई को मनाया जाता है। इस बार उनके नेशनल डे पर प्रमुख अतिथि कौन थे? भारत के प्रधानमंत्री। दूसरा, बैस्टिल डे परेड भारत की तीनों सेनाओं की टुकड़ियों ने हिस्सा लिया। तो इस परेड में तीनों सेनाओं की टुकड़ियों ने भाग लिया, ये भी आपका सही है। तीसरा, फ्रांस में बैस्टिल डे 14 जुलाई सत्रह को सामरिक महत्व के बैस्टिल किले पर कब्जा किए जाने की स्मृति में मनाया जाता है, ये भी आपका सही है। इसी दिन सत्रह में फ्रांस में आंदोलनकारियों ने बैस्टिल जेल पर हमला किया था और कैदियों को यहां से छोड़ दिया था। उसी की स्मृति में इस दिन को फ्रांस का राष्ट्रीय दिवस घोषित किया गया है। हर साल 14 जुलाई को मनाया जाता है। क्या था ये पूरी घटना? वर्ल्ड हिस्ट्री के वीडियो में हमने डिटेल में बात करी थी फ्रांसीसी क्रांति वाले सेगमेंट में। तो इन तीनों में आपके कितने स्टेटमेंट सही हैं? तीनों स्टेटमेंट आपके यहाँ पर सही दिए गए हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन देशों के बीच सीमा पार लेन देन स्थानीय करेंसी में किए जाने के लिए एक समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर जुलाई 2023 में किए गए? तो जुलाई 2023 में भारत और संयुक्त अरब अमीरात ने हस्ताक्षर किए कि वो स्थानीय करेंसी में ही लेन देन यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश में कोई भारतीय यूपीआई के माध्यम से भुगतान कर सकता है? यानी इंडिया का यूपीआई इनमें से किस किस देश में मान्यता प्राप्त है? सही आंसर है आपका इन चारों देशों में। आप इंडियन यूपीआई का इस्तेमाल सिंगापुर में कर सकते हैं, भूटान में कर सकते हैं, नेपाल में और फ्रांस में भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है, नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2023 के अनुसार भारत में निर्धनता की तीव्रता वर्ष 2019-20 में कितनी रही? तो भारत में निर्धनता कितनी रही है 19-20 में, जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसके अनुसार ये रही है 44%, 19 से 21 के बीच हो गई है, ठीक है, 44% रही है। एग्जैक्ट डेटा की बात करें चवालीस दशमलव उनतालीस प्रतिशत रहा है ओवरऑल, ठीक है। अगर हम ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता आपकी चवालीस दशमलव पचपन प्रतिशत रही है और शहरी क्षेत्रों में इस दौरान 19 से 21 के दौरान तैंतालीस दशमलव दस प्रतिशत रही है। किसके अनुसार? नीति आयोग के बहुआयामी निर्धनता सूचकांक के अनुसार, ठीक है। जो निर्धनता सूचकांक होता है बहुआयामी, इसमें तीन आयामों को आधार माना जाता है, शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन स्तर। इसके तहत ही इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि 2015-16 से लेकर 2019-21 के बीच में 13 करोड़ लोग, साढ़े तेरह करोड़ लोग गरीबी रेखा से ऊपर आए हैं। तो नंबर भी आपसे पूछा जा सकता है कितने करोड़ लोग ऊपर आए हैं, साढ़े तेरह करोड़ लोग, ठीक है। नेक्स्ट है, नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2023 के संदर्भ में बहुआयामी निर्धनता के स्तर के घटते क्रम में राज्यों का कौन सा क्रम सही है? यानी जहां ज्यादा गरीबी है उसको आपने पहले रखना है और फिर कम करते हुए चलना है। जो निर्धनता सूचकांक आया है उसके अनुसार सबसे ज्यादा गरीबी बिहार में है, यहां पर लगभग तैंतीस दशमलव सात छह प्रतिशत है, ठीक है। इसके बाद आपका झारखंड आता है, झारखंड में लगभग अट्ठाईस दशमलव इक्यासी प्रतिशत है। इसके बाद मेघालय का नंबर है लगभग 27% के करीब और फिर यूपी का नंबर है लगभग बाईस दशमलव तिरानवे प्रतिशत के करीब। तो आपने सही क्रम बताना था, बिहार, झारखंड, मेघालय, उत्तर प्रदेश, ये आपके सबसे नीचे के चार राज्य हैं। अगर हम उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड इस सूची में पंद्रहवें नंबर पे आता है। उत्तराखंड में नौ दशमलव छह सात प्रतिशत ये निर्धनता प्रतिशत है, ठीक है। किस नंबर पर है उत्तराखंड? पंद्रहवें नंबर पर है। नेक्स्ट है, 2024 के लोकसभा चुनावों में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन से यानी एनडीए से मुकाबला करने के लिए देश के 26 विपक्षी दलों ने इंडिया नाम से गठबंधन बनाया। इंडिया निम्नलिखित में से किसका संक्षिप्त रूप है? यानी जो इन्होंने गठबंधन बनाया है उसका फुल फॉर्म आपसे पूछा गया है। इसका फुल फॉर्म है Indian National Development Inclusive Alliance. Option B सही आंसर हो जाएगा। फुल फॉर्म पूछी जाती रहती है और ये तो करंट अफेयर से रिलेटेड है तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2023 में भारत का रैंक कौन सा है? तो हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2023 जुलाई 2023 में इसकी रिपोर्ट आई है और इसके अनुसार भारत 80वें नंबर पर है दुनिया में। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
2022 में यानी पिछले साल भारत इस सूची में सत्तासीवें नंबर पे था, इस वर्ष 80वें नंबर पर है। नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो जो नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स है इसे विकसित किया जा रहा है गुजरात में लोथल में। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। राष्ट्रीय कार्यकारी योजना संहिता 2023 यानी नेशनल वर्किंग प्लान कोड 2023 का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो जो राष्ट्रीय कार्यकारी योजना संहिता बनाई गई है ये आपके इनमें से किस चीज़ के लिए बनाई गई है? ये बनाई है आपके पर्यावरण और वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने। और अगर पर्यावरण मंत्रालय ने बनाई है तो ये योजना किससे संबंधित होगी? वनों के प्रबंधन से संबंधित है, वैज्ञानिक वन प्रबंधन से संबंधित है ये आपकी योजना। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित देशों पर विचार करें। पाँच देशों के नाम दिए गए हैं, इनमें से कितने देश नाटो प्लस फाइव व्यवस्था का हिस्सा हैं? नाटो में आप जानते हैं अभी वर्तमान में इकतीस देश हैं, पाँच इसमें सहभागी देश हैं जिनको नाटो प्लस फाइव कहा जाता है। ये जो पाँच देश हैं आपके वो ये पाँच हैं, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका, जापान और इजराइल। तो चारों के चारों देश आपके किसका हिस्सा हैं? नाटो प्लस फाइव का हिस्सा है। ठीक है, क्वेश्चन आ जाएगा। इकतीस देशों के नाम आपने याद नहीं करने, आपने सिर्फ इन पाँच के याद कर लेने जो नाटो में सहभागी देश हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन देशों के बीच आर्टेमिस समझौता हुआ है? आर्टेमिस समझौते की अगर हम बात करें तो यह अंतरिक्ष में मानव भेजने को लेकर एक संधि है जिसमें भारत शामिल हुआ है और यह संधि भारत ने अमेरिका के साथ करी है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। इस संधि के तहत 2024 में दुनिया की पहली महिला को चाँद पर भेजने का कार्यक्रम बनाया गया है। तो आर्टेमिस समझौते में भारत भी शामिल हुआ है अमेरिका के साथ। विश्व बैंक के अनुसार भारत में 2023-24 में वृद्धि कितने प्रतिशत रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है? तो वर्ल्ड बैंक के अनुसार भारत में जो ग्रोथ रेट है वो 6.3 प्रतिशत रहने का अनुमान किया गया है 23-24 के दौरान। 2023-24 की पहली तिमाही में भारत के वस्तुगत आयात सर्वाधिक किस देश से रहे? यानी भारत ने सबसे ज्यादा सामान किस देश से मंगवाया? तो ये मंगवाया भारत ने चाइना से। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। इसी सवाल को अगर पलट दिया जाए कि 23-24 की पहली तिमाही के दौरान भारत के वस्तुगत निर्यात सबसे ज्यादा किस देश को किया गया, यानी अब आपसे क्या पूछ रहा है कि भारत ने सबसे ज्यादा निर्यात किस देश में किया? ये किया है अमेरिका में। सबसे ज्यादा मंगवाया चाइना से, लेकिन सबसे ज्यादा भेजा अमेरिका को। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। रिजर्व बैंक के पास आरक्षित विदेशी मुद्रा कोष के निम्नलिखित में से किसका भाग सर्वाधिक होता है?
जो आरबीआई होता है उसके पास फॉरेन रिजर्व कैश होता है, यानी विदेशी मुद्रा कोष होता है, और इसमें सबसे ज़्यादा भाग विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियों का होता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। लगभग 15 महीने के बाद आरबीआई के पास जो विदेशी मुद्रा भंडार था वो 600 अरब डॉलर के पार गया है जून 2023 में। इस चीज़ को भी ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में प्रतिवर्ष 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस निम्नलिखित में से किसके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? हर साल भारत में 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं। कई बार तो क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लेता है ये दिवस कब मनाते हैं, 29 जून को, और ये मनाया जाता है पीसी महालनोबिस के जन्म दिवस पर। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। सार्वजनिक क्षेत्र की हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड यानी एच ए एल ने देश के बाहर अपना पहला क्षेत्रीय विपणन कार्यालय कहाँ स्थापित किया? तो एच ए एल के द्वारा देश के बाहर अपना पहला कार्यालय कुआलालंपुर में स्थापित किया गया, मलेशिया में लगाया। ऑप्शन सी सही आंसर है। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, आईटीआई नहीं होगा, आईआईटी करना है इसको, ठीक है, का देश से बाहर पहला कैंपस कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो आईआईटी देश के बाहर पहली बार जो इंडिया का आईआईटी का कैंपस है उसे जंजीबार में स्थापित किया जाएगा, जो आपके तंजानिया में स्थित है। इस चीज को ध्यान रखना। तो भारत से बाहर पहला आईआईटी कहाँ लगेगा? तंजानिया में लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की अगर हम बात करें, इसका आधार वर्ष 2012 है। ऑप्शन सी सही आंसर है। नैसकॉम निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की कंपनियों का समूह है? तो नैसकॉम जो है आपकी IT क्षेत्र की कंपनियों का एक ग्रुप है, ऑप्शन बी। राज्य के निवासियों के लिए न्यूनतम आय की गारंटी के लिए किस राज्य में एक विधेयक जुलाई 2023 में पारित किया गया? यानी किस राज्य की विधानसभा ने न्यूनतम आय की गारंटी का विधेयक पारित किया? यह है राजस्थान। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। बाजार पूंजीकरण यानी एम कैप, मार्केट कैप की दृष्टि से देश में निजी क्षेत्र में सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? तो प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा जो बैंक है आपका मार्केट कैप के अनुसार वो एच डी एफ सी बैंक है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। इसको भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा current affairs का वीडियो जिसमें हमने आज Pratiyogita darpan के समसामयिकी क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर किया। सितंबर के मैगजीन में आपके लगभग 60 से ज़्यादा MCQs थे, लेकिन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं सिलेक्टेड MCQs को हमने यहाँ पर कवर किया 31 MCQs।
जो आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके बाद आपका करंट अफेयर का, जैसे मैंने कहा, एक वीडियो और आएगा जिसमें हम सक्सेस मिरर और ज्ञान दर्पण में भी आपके काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं करंट अफेयर्स के, उनको वहां पे कवर करेंगे और जल्द कोशिश करेंगे उत्तराखंड का करंट अफेयर कवर करने का। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.